Namaskar Doston, Uttar pradesh में akhilesh yadav और कांग्रेस का गठबंधन पहले ही हो चुका था और अब akhilesh yadav की पूरी पूरी कोशिश है कि किसी भी तरह से मुस्लिम वोट बंटने ना पाए, यानी मुस्लिम वोटर समाजवादी पार्टी और कांग्रेस के प्रत्याशियों तक ही रहे, छिटक कर बीएसपी या बाकी किसी दलों में ना जाए। akhilesh yadav ने जेल में बंद azam khan से मुलाकात की। मुलाकात के बाद akhilesh yadav बाहर आए तो उन्होंने कहा कि azam khan साहब के परिवार के साथ अन्याय हो रहा है। क्या कुछ कहा akhilesh ने, पहले वो सुनिए, फिर इस खबर पर आगे बात करते हैं।
हमें उम्मीद है कि उन्हें न्याय मिलेगा, उनके परिवार को न्याय मिलेगा। आदरणीय मोहम्मद azam khan साहब, उनके साथ अन्याय लगातार हो रहा है। कम से कम सरकार को ये दृष्टिकोण तो रखना चाहिए कि परिवार एक साथ रहे। जब इतनी तकलीफ और परेशानी में है, क्या सरकार यही तकलीफ परेशानी देना चाहती है?
दावा किया जा रहा है कि akhilesh yadav और azam khan के बीच लंबी बातचीत हुई। दोनों के बीच पश्चिमी उत्तर प्रदेश की कई सीटों पर चर्चा हुई। akhilesh yadav ने Rampur के बारे में भी azam khan से चर्चा की, जिस पर azam khan ने akhilesh yadav को खुद Rampur से चुनाव लड़ने की सलाह दे दी। दावा किया जा रहा है कि azam khan ने कहा कि अगर समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष यानी akhilesh yadav Rampur से लोकसभा चुनाव लड़ते हैं, क्योंकि Rampur में पचपन फीसदी के आसपास मुस्लिम वोटर्स हैं और अगर वो वहां से चुनाव लड़ते हैं तो इस सीट का और akhilesh yadav के चुनाव लड़ने का असर पश्चिमी उत्तर प्रदेश की कई सीटों पर होगा, जिसमें बिजनौर है, मुरादाबाद है, मेरठ की सीट है, अमरोहा है, नगीना है, सहारनपुर है। इन तमाम सीटों पर इसका असर हो सकता है। akhilesh yadav से मुलाकात के दौरान azam khan ने akhilesh yadav को यह सलाह भी दी कि मुरादाबाद में, बिजनौर में और मेरठ में प्रत्याशियों को बदला जाना जरूरी है। दरअसल बिजनौर में akhilesh yadav ने पूर्व सांसद यशवीर सिंह को टिकट दिया है, लेकिन अब चर्चा ऐसी है कि बिजनौर सीट पर प्रत्याशी बदला जा सकता है। तो अगर प्रत्याशी बदला जाता है तो कौन प्रत्याशी हो सकता है, उसमें भी तमाम नाम चर्चाओं में आ रहे हैं। इसमें संजय लाठर का नाम चर्चाओं में है और इसमें सबसे जो रोचक नाम है, जो सबसे ज्यादा, अ, चौंकाने वाला नाम है, वो है रुचि वीरा का। रुचि वीरा विधायक रह चुकी हैं, बिजनौर जिला पंचायत के अध्यक्ष रह चुकी हैं, उनकी बेटी नगरपालिका अध्यक्ष का चुनाव लड़ चुकी हैं और रुचि वीरा का सियासी दखल बिजनौर से लेकर पश्चिमी उत्तर प्रदेश की कई सीटों में है। रुचि वीरा पहले सपा में भी रही हैं, बाद में उनको बसपा ने निष्कासित कर दिया, उसके बाद वो फिर सपा में वापस आ गई और वो बिजनौर से चुनाव भी लड़ना चाहती हैं। तो अगर रुचि वीरा वहां चुनाव लड़ती हैं तो बिजनौर के लिए एक ठीक प्रत्याशी हो सकती हैं। इसके अलावा मेरठ में भी प्रत्याशी बदलने की चर्चाएं चल रही हैं और इस बीच azam khan से मुलाकात के बाद इन चर्चाओं को और ज्यादा बल मिल गया है। मेरठ में समाजवादी पार्टी ने भानु प्रताप सिंह को टिकट दिया है, लेकिन वहां अतुल प्रधान भी टिकट मांग रहे हैं। और मुरादाबाद की अगर बात करें तो मुरादाबाद में एसटी हसन या शाहिद मंजूर कौन प्रत्याशी होगा, इसको लेकर भी मंथन है। यानी कई सीटों पर प्रत्याशी अखिलेश बदल सकते हैं और अखिलेश को लेकर जो कन्नौज से चुनाव लड़ने की चर्चाएं हैं, उसके बीच आजम खान ने अखिलेश को Rampur से चुनाव लड़ने की सलाह दे दी है। दरअसल इन दिनों अखिलेश यादव को अगर आप देखिए, अखिलेश यादव की पार्टी को देखिए, तो पहले समाजवादी पार्टी से स्वामी प्रसाद मौर्य अलग हुए, फिर जयंत चौधरी का भी रिश्ता टूटा, पल्लवी पटेल ने किनारा किया, चंद्रशेखर भी सीट न मिलने से रूठ गए। इन तमाम मुद्दों पर एबीपी न्यूज के कार्यक्रम में जब अखिलेश यादव पहुंचे और उनसे उस show में संदीप चौधरी ने कुछ सवाल किए, तो अखिलेश यादव ने उन मुद्दों पर खुलकर जवाब दिए। उनसे जयंत चौधरी को लेकर सवाल हुआ, पल्लवी को लेकर सवाल हुए, स्वामी प्रसाद को लेकर सवाल हुए, कई मुद्दों पर सवाल हुए। जब अखिलेश यादव से जयंत चौधरी के बारे में पूछा गया तो अखिलेश ने बिल्कुल साफ-साफ कहा कि जो उन्होंने कहा वो मैंने माना, लेकिन मुजफ्फरनगर में मैंने कहा कि अगर आप अपने परिवार में से किसी को लड़ाना चाहते हैं तो उस पर विचार करेंगे, लेकिन बाद में पता चला कि गिनती में सात छोटा है और दो बड़ा है। अखिलेश यादव से पल्लवी पटेल के साथ जो खटास आई, जो दूरियां आई, उसको लेकर भी सवाल पूछे गए तो अखिलेश यादव ने कहा कि अगर कोई एक सीट मांगता तो हम उस पर विचार करते, अगर जिताऊ प्रत्याशी होता तो हम विचार करते, लेकिन उन्होंने मुझसे राज्यसभा मांगी थी। जीतने वाले प्रत्याशी पर विचार हो सकता है एक सीट पर, आप तीन मांग रहे हैं। क्या मैं एमएलसी की डिमांड पूरी कर सकता हूं? क्या मैं राज्यसभा की डिमांड पूरी कर सकता हूं? नहीं कर सकता। जब अखिलेश से चंद्रशेखर को लेकर सवाल पूछे गए और बाकी जो लोग छोड़कर जा रहे हैं उन पर सवाल पूछे गए, तब अखिलेश ने क्या कुछ कहा? हमारा जो अनुभव रहा है, जिन जिन को हमने साथ लिया उन्होंने सपा से तो लाभ लिया, लेकिन सपा को कुछ देकर नहीं गए, इसलिए अब हम बहुत सावधान हैं। यानी अखिलेश यादव इन दिनों बेहद सावधान हैं, बेहद सतर्क हैं और एक-एक सीट पर खुद समीकरण बिठा रहे हैं, एनालिसिस कर रहे हैं, उसके बाद ही वो टिकट दे रहे हैं। पिछली लिस्टों को अगर आप देखिए तो अब भी अखिलेश यादव ने कई सीटों पर प्रत्याशी बदले और अब भी ऐसी चर्चाएं हैं कि अखिलेश यादव आने वाले वक्त में कई सीटों पर अपने प्रत्याशी बदल सकते हैं। और अगर Rampur से अखिलेश यादव खुद चुनाव लड़ते हैं, ऐसा भी हो सकता है क्योंकि आजमगढ़ में अखिलेश यादव ने धर्मेंद्र यादव को मैदान में उतार दिया है। Rampur में चर्चा तो तेज प्रताप यादव की है, जो रिश्ते में मुलायम सिंह अखिलेश यादव के भतीजे हैं और लालू प्रसाद के दामाद हैं तेज प्रताप यादव, एक बार मैनपुरी से सांसद रहे हैं, उनकी भी चर्चा Rampur से थी। लेकिन इस बीच बड़ी खबर यह है कि अखिलेश यादव Rampur और कन्नौज दोनों सीटों से चुनाव लड़ सकते हैं। अगर अखिलेश यादव Rampur से चुनाव लड़ते हैं तो वो पश्चिमी Uttar pradesh की कई सीटों को भी साधते हैं और आजम खान से उनकी बाकी कई मुद्दों पर भी बातचीत हुई है। दरअसल अखिलेश यादव की पूरी कोशिश, कोशिश यही है कि, अ, मुस्लिम और यादव वोटर्स का जो समीकरण है वो बन जाए और उसके साथ साथ जो पीडीए है, और अगर ये सारे फॉर्मूले बन जाते हैं तो अखिलेश यादव को ऐसा लगता है कि Uttar pradesh में वो बीजेपी के विजय रथ को बेहद आसानी से रोक सकते हैं। अब देखना होगा कि अखिलेश यादव Rampur से चुनाव लड़ते हैं या नहीं लड़ते, या फिर वो Rampur और कन्नौज दोनों ही सीटों से चुनाव लड़ते हैं।